हेलो गाईज कैसे हैं आप सब आई होग कि आप लोग बहुत अच्छ होंगे फ्रेंड्स आज की वीडियो में कुछ मैं आपको टिप्स देने वाला हूँ उसका यूज करके आप अपने चैनल पर जो है व्यूज बढ़ा सकते हैं सस्क्राइबर बढ़ा सकते हैं और आपके ज सबस्तलि वीडियो ले के आतर होँगा सबसे पहले का करना है आपको अपना जो है why टी स्टूडियो ओपन कर लेना है इस तरीके से अगर आप मोबायल फोन से करेंच तो आपको अपना tech Harbor मोड में अपना यापिस तरीक डिए का इंटर्फेस सांबने ऑपन होजाए गश्ट तो आपको यहां एक option मिल जाएगा customize channel का जब आप इस पर click करेंगे guys तो guys आप जब customize channel पर click करेंगे तो कुछ इस तरीक का interface आपके सामने open हो जाएगा यहां पर देख सकते हैं guys आपको कुछ option दिखाई पड़ेंगे video spotlight ठीक है यह option मिलेगा इसके अंडर आपको दो option और मिलेंगे इसी option का मैं बात कर रहा हूँ पहला option है guys channel trailer for people who has not subscribed मतलब इसका मतलब यह है guys कि अगर आप यहां पर अपनी video का एक trailer add करना चाहते हैं लगाना चाहते हैं जिससे आप जो है अपनी video को promote कर सकें अपने channel को promote कर सकें तो उस तरीके का video यहाँ पर आपको लगाना होगा जब भी कोई नया subscriber guys आपके channel पर visit करेगा तो वो video उसके सामने automatically play होने के start हो जाएगी तो अगर content अच्छा होगा video का trailer अच्छा होगा आपके सकते हैं यह channel का promotion अच्छा होगा तो आपके channel को subscribe भी subscriber कर सकता है तो कैसे add करते हैं guys यहाँ पर देखे add का option आ रहा है इस पर जब click करें guys तो आपको क्या करना है कि आपके channel की जो recent video हो या सबसे best video जो आपको लगती हो कि हाँ यह video बहुत अच्छी है मेरी उस video को आप जो है अपने channel के trailer में add कर सकते हैं ठीक है या फिर कोई interesting video हो जो एक जो है click bet type का हो तो उस तरीके का जो है कुछ trailer आप जो है अपने वीडियो में add कर सकते हैं या फिर आपके channel कोई introduction हो कि आप अपने channel पर क्या upload करना चाहते हैं या क्या upload करते हैं तो इस तरीके की video आप बनाते हैं उस तरीके कोई video हो उसको भी आप अपने channel के trailer में add कर सकते हैं वन मिलियर इंप्रेशन वाला है इस video को मैं अपने trailer में add कर देता हूँ तो इसको क्या करना है, इस पर click करेंगे, जब इस पर click करेंगे तो यहां पर दे सकते हैं, यह जो है मेरे चैनल के trailer में add हो जाएगा, उसके बाद जो second feature है guys, यहां दे सकते हैं, feature video of running subscribers, अगर आप चाहते हैं कि आपके जो running subscriber है, या आपके जो subscriber आपके चैनल को subscribe किये हैं, उनक से वो भी add कर सकते हैं आपने जो है channel में, यहां देखे, add का option आ रहा है, इस पर जब आप click करें guys, तो यहां से आपको जो video लगता है कि आप अपने running subscriber या फिर आपके जो main subscriber, subscribe किये हैं आपके channel को, उनको दिखाना चाहते हैं, तो वो भी यहां पे आप जो है उसका भी trailer add कर स लगाने के बाद guys, यहां देखे हैं मेरा दोनो जो है trailer लग चुका है, हमारे नय subscriber के लिए है, पहला वाला और दूसरा हमारे पुराने subscriber के लिए है, जो हमारे channel को already subscribe कर रखे हैं, उसके बाद guys, यहां पर देखिए आप, इतना करने के बाद यहां पर published का option आएगा, इस पर आपको click करना होगा, तो आपका जो यह दोनो changes है, वो आपके channel पर implement या फिर जो है add कर दिया जाएगा, तो guys यह जो video spotlight है, या फिर कह सकते हैं कि जो channel का trailer है, इसको add करने के बाद, किस तरीकी का जो interface जो है आपके subscriber के सामने show होगा, मैं आपको दिखा दिता हूँ कि किस तरीक channel sales करने के बाद guys, अब मैं इस पर visit करता हूँ, ठीक है, इस पर जब click करूंगा channel पर, तो देश करते हैं guys, यहाँ पर मैंने एक video add कर रखा है features में, ठीक है, तो यह video जो है, मेरा feature video है, या कह सकते हैं कि मैंने trailer में video add कर रखा है, तो यह video उपर ही show हो रहा है guys, ठीक है, तो मै video show हो रहा है, featured video for running subscriber, क्योंकि मैंने already subscribe कर रखा है, अगर मैं इसको unsubscribe कर दो guys, देख सकते हैं guys, मैं इसको unsubscribe करूंगा, और फिर से मैं इसको refresh कर दो इक बार, तो आपको देख सकते हैं कि कि इस तरीका interface जो है, आपके सामने open हो जाएगा, आप देखी guys, यहाँ पे, यह जो है channel trailer for people who have been not subscribed, मतलब जो subscriber आपके channel को subscribe नहीं किया है, उनके लिए यह video है पहला वाला, ठीक है, तो मैंने subscribe अभी जो हटा दिया है, देखे पहला वाला video मैंने सामने automatically play होना start हो गया है, तो इससे benefit क्या होगा guys, कि जब कोई subscriber आपके channel पर visit करेगा, तो अगर आपकोई interesting video होगा, अगर वो video अपने आप play होना start हो जाएगा, तो उसका interest बनेगा आपके channel पे, तियार इस तरीके video आप upload करते हैं, यह content आप upload करते हैं, अगर उसको useful लगता है, तो definitely 100% sure, वो आपके channel को subscribe करेगा ही करेगा, तो guys यह feature का जो है use आप भी करिए, बहुत यह अच्छा feature से guys, इससे आपकी video पे views भी आएगा, और आपको नएने subscribers भी मिलेंगे, तो I hope कि guys आपको समझ में आओगा कि कैसे use करना है, मैंने आपको detailing बता दिया है, उसके benefits के बारे मता दिया है, और आपको video अच्छा लगा हो guys, वीडियो को like करिएगा, चैनल पर पहनी बार आएगे, इस चैनल क